और ये स्वयंभू दुधाधारी शिव नारायण जी का मंदिर बिल्कुल गांव की बसावट से बिल्कुल ही ऊपर है, सबसे ऊपर है। इसके ऊपर आपको केवल ढाबे ही मिलेंगे। और आप जैसे कि देख सकते हो कि जो मंदिर है वो बिल्कुल ही प्रकृति की गोद में है, बिल्कुल प्रकृति से लगा हुआ है और जो कि बहुत ही अच्छा मनमोहक मंदिर है।
आप देख रहे हैं कि कैसे धूप की लालिमा अब पड़ रही है, कहीं तो सूरज अस्त हो रहा है। ये बाबा tungnath जी हैं जहाँ पर सूरज की लालिमा पड़ी हुई है। और आप इधर से जो गांव देख रहे हैं ये सारे गांव हैं जहाँ से हम पैदल आए हैं, यहीं तक गाड़ी आती है। और जो आपको ये जो लालिमा दिख रही है ये बिल्कुल सूरज डूब चुका है, केवल सूरज का ही उजाला जो आसमान में दिख रहा है पीला पीला वही दिख रहा है। दोस्तों ये जो आपको मॉर्निंग व्यू दिख रहा है अभी सात बज के तेरह मिनट हुआ है और दिसंबर का मध्यम महीना चल रहा है। यहाँ आपको नंदी कुंड पर्वत और वसुधारा पर्वत और उसके बाद जो आपको सबसे चौखम्बा जो सबसे खूबसूरत दिख रहा है चौखम्बा है, सभी की सभी पहाड़ियाँ जो है वो बर्फ़ से ढकी हुई है और ये आप देख सकते हैं। दोस्तों Devariyatal के लिए दो किंवदंती मशहूर है। कहते हैं कि इंद्रदेव यहाँ स्नान करने आते थे तो कुछ लोग इसे इंद्रताल भी कहते हैं। इंद्रदेव के साथ साथ अन्य देवगण भी यहाँ स्नान करने आते थे, इसलिए इसका नाम Devariyatal पड़ा। दूसरी किंवदंती यह है कि जब पांडवों को वनवास की प्राप्ति हुई तो पांडवों को एक समय बहुत ही ज़्यादा प्यास लगी। प्यास लगने के कारण युधिष्ठिर एवं कुंती एवं द्रौपदी को छोड़कर अन्य चार पांडव पानी की खोज में निकल पड़ते हैं और कई समय बीतने के पश्चात युधिष्ठिर देखते हैं कि चारों भाई वापस नहीं आए हैं, तो युधिष्ठिर भी उनको खोजने के लिए गमन करते हैं। वह एक ताल के पास आके रुकते हैं और देखते हैं कि उनके चारों भाई मूर्छित अवस्था में पड़े हुए हैं और सामने देखते हैं कि एक यक्ष खड़ा हुआ है। यक्ष कहता है कि हे मनुष्य, अगर आपको भी पानी की प्राप्ति करनी है एवं अपने भाइयों को सही करना है तो आपको मेरे सवालों के उत्तर देने होंगे।
इसके ऊपर युधिष्ठिर जी हामी भरते हैं और युधिष्ठिर जी से यक्ष सवाल पूछना शुरू कर देते हैं। सवाल इस प्रकार होते हैं जैसे कि प्रथम सवाल पूछा जाता है, सूर्य किसकी आज्ञा से उदय होता है? युधिष्ठिर जी कहते हैं कि परमात्मा यानी ब्रह्मा की आज्ञा से सूर्य उदय होता है। उसके पश्चात सवाल पूछा जाता है, मनुष्य का साथ कौन देता है? युधिष्ठिर जी कहते हैं, धैर्य ही मनुष्य का साथी होता है। तृतीय सवाल पूछा जाता है, कौन सा शास्त्र है जिसका अध्ययन करके मनुष्य बुद्धिमान बनता है? धर्मराज जी कहते हैं, कोई भी ऐसा शास्त्र नहीं है, महान लोगों की संगति से ही मनुष्य बुद्धिमान बनता है। चतुर्थ सवाल पूछा जाता है, भूमि से भारी चीज क्या है? युधिष्ठिर जी जवाब देते हैं, संतान को कोख में रखने वाली माँ भूमि से भी भारी होती है। इसके पश्चात सवाल पूछा जाता है, आकाश से भी ऊंचा कौन होता है? युधिष्ठिर जी जवाब देते हैं, पिता आकाश से ऊंचा होता है। इसके पश्चात सवाल पूछा जाता है, हवा से हवा से भी तेज चलने वाला कौन है? युधिष्ठिर जी जवाब देते हैं, मन हवा से भी तेज चलता है। ऐसे सवालों के उत्तर सुन के यक्ष महाराज संतुष्ट हो जाते हैं और कहते हैं कि आप इस ताल या तालाब का पानी पी सकते हैं। और उन उन चारों भाइयों को भी यक्ष जी मूर्छित अवस्था से वापस अवस्था में ले आते हैं।